इस वक्त की बड़ी खबर आपको दा दें कि ममता पैनर्जी के बयान पर शरत पवार ने समर्थन दिया है बता दें कि ममता ने कहा था कि वो बंगाल सीम के साथ साथ इंडिया का नेतर्थ भी कर सकती है जिसके बाद अब शरत पवार ने ममता के इस बयान का समर्थन किया है उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से ममता गढ़भन्दन का नेतरत्व करने में सक्षम है ममता इस देश की एक प्रमुख नेता है उनमें वो श्रम्था है साथियों नोंने कहा कि संसत में उनकी ओर से चुने गए नेता काफी जिम्मेदार है वे आपको बता दें कि शरत पवार से पहले सपा भी ममता बैनरजी के बयान का समर्थन कर चुकी है सपा ने कहा था कि ममता एक सीनियर नेता हैं उनके पास काफी अन्वव हैं इसलिए ममता इंडिया गड़भनन का नेतरत करने में काफी सक्षम है इस वक्त की बड़ी खबर आपको दा दें कि ममता बैनरजी के बयान पर शरत पवार ने समर्थन दिया है बता दें कि ममता ने कहा था कि वो बंगाल सीम के साथ साथ इंडिया का नेतर तो भी कर सकती हैं जिसके बाद अब शरत पवार ने ममता के इस बयान का समर्थन किया है उन्होंने कहा कि निश्चित रूप से ममता गढ़भन्दन का नेतर तो कहने में सक्षम है ममता इस देश की एक प्रमुख नेता है उनमें वो श्रमता है साथियों नोंने कहा कि संसत में उनकी ओर से चुने गए नेता काफी जिम्मेदार है वे आगो बता दें कि शरत पवार से पहले सपा भी ममता बैनर जी के बयान का समर्थन कर चुकी है सपा ने कहा था कि ममता एक सीनियर नेता है उनके पास काफी अनवव है इसलिए ममता इंडिया गडवनन का नेतर्थ करने में काफी सक्षम है